आज आप सबों के बीच करंट अफेयर्स का जो 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आप सबों के बीच लेकर के आया हूँ। और मैं आप सबों को एक सूचना दे दूँ कि अब आप सबों को डेली जो है करंट अफेयर्स का वीडियो सुबह के छः बजे हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रतिदिन आप सबों को मिलेंगे। तो एग्ज़ाम की दृष्टि से जो भी 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा वो महत्वपूर्ण क्वेश्चन सब होगा। खास करके एग्जाम की दृष्टि से वो क्वेश्चन डाला जाएगा कि एग्जाम में आए यहाँ से प्रश्न। तो आप लोग जुड़िए हमारे चैनल से और करंट अफेयर्स की एक <clears throat> सदी हुई तैयारी कीजिए, एक मजबूती तैयारी कीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम जितने भी एग्ज़ाम सारे होते हैं अब सभी एग्ज़ाम में आपको करंट अफेयर्स से लेकर के क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। आ, कुछ ना कुछ क्वेश्चन आपको रहता है। इसे Railway का एग्ज़ाम होता है तो मिनिमम आपको एक सेटिंग का जो एग्ज़ाम होगा उसमें दस क्वेश्चन, और जितने भी स्टेट के भी एग्ज़ाम होते हैं उन सब भी करंट का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन अब पूछा जाने लगा है। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का क्या है। पहला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत का स्थान कौन सा है? यानी कोविड नाइन्टीन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान जो मिला है वो छियासीवां स्थान है। और मैं आप सबों को बता दूं, ये कोरोना वायरस जो अभी फिर से तबाही मचा दिए थे, लेकिन फिर से धीरे धीरे कंट्रोल की स्थिति में आए हैं, क्योंकि फिर से हमारा देश और और अन्य सभी देश लॉकडाउन की स्थिति में आ गए थे। लेकिन जैसे जैसे कोरोना के केस घटे हैं, फिर से जो है धीरे धीरे और सभी बाज़ार और सभी जो कोचिंग संस्थान थे, जो कि स्कूल थे, जितने भी विधि व्यवस्था थी वो धीरे धीरे जो ओपन होने लगा है, अनलॉक होने लगा है। और मैं आप सबों को बता दूं, ये कोरोना वायरस जो है चीन के वुहान शहर से फैला था। उसके बाद है असम के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? यानी हाल ही में असम का नया मुख्यमंत्री बनाया गया है, वो कौन बने हैं? तो असम के मुख्यमंत्री बने हैं हेमंत बिस्वा शर्मा। कौन बने हैं? हेमंत बिस्वा शर्मा जो है असम के नए मुख्यमंत्री बने हैं। और असम की राजधानी कहाँ है? तो दिसपुर है। और असम से क्वेश्चन पूछा जाता है, असम जो है आ, कामाख्या मंदिर है जो कि प्रसिद्ध है, चार धाम में एक है। कामाख्या मंदिर कहाँ है? तो असम के गुवाहाटी में जो है ना वो आपको कामाख्या मंदिर है। उसके बाद है संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस वर्ष को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष मनाने का निर्णय लिया है? नहीं, संयुक्त राष्ट्र संघ जो है ना किस वर्ष को मोटे अनाज के लिए जो है ना <clears throat> अंतर्राष्ट्रीय वर्ष मनाने का घोषणा किया है? तो वो वर्ष है आपको 2023। 2023 को जो है ना मोटे अनाज का वर्ष जो है अंतर्राष्ट्रीय वर्ष मनाने का घोषणा किया है कौन? तो संयुक्त राष्ट्र संघ। और संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो सन 1945 ईस्वी में जो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को। उसके बाद है भारत का पहला डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र बिहार के किस जिला में स्थापित किया जाएगा? यानी क्वेश्चन क्या है कि भारत का पहला डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र बिहार के किस जिला में स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा आपको पटना में। कहाँ पर? बिहार का पटना जिला है, वहाँ पर भारत का पहला और बिहार के पटना जिला में जो है ना डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र स्थापित किया जाएगा। उसके बाद है भारत के मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना किस नंबर के बने हैं? नहीं, भारत के जो भी वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना वो किस नंबर के बने हैं? तो याद रखना अड़तालीसवें नंबर के हैं। एग्जाम में पूछा जाता क्वेश्चन, अब नंबर से खास करके क्वेश्चन पूछा जाने लगा है कि राष्ट्रपति किस नंबर पे है वर्तमान में, उपराष्ट्रपति किस नंबर पे है वर्तमान में, मुख्य न्यायाधीश किस नंबर पे है वर्तमान में। तो याद रखना है एन वी रमन्ना जो बने हैं वो भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। उसके बाद आपको तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? नहीं, तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति किसे बनाया गया है? तो तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है सामिया सुलू हसन को। यानी तंजानिया में पहली बार महिला राष्ट्रपति बनी है सामिया सुलू हसन। और भारत में एकमात्र महिला राष्ट्रपति बनी है वो कौन है? तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल है। और तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति सामिया सुलू हसन बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मौसम विभाग देश का पहला आंधी तूफान अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित करेंगे? नहीं, भारतीय मौसम विभाग के द्वारा घोषणा किया गया है ये जो आंधी तूफान अनुसंधान केंद्र स्थापित कहाँ करेंगे। ये जो भारत में प्रत्येक साल आंधी आते हैं और सब देश में भी आते हैं, तो भारत में कहाँ स्थापित होगा अनुसंधान केंद्र? तो उड़ीसा के बालासोर में स्थापित किया जाएगा। क्या की स्थापित किया जाएगा? मौसम मौसम विभाग जो है देश का पहला आंधी तूफान अनुसंधान केंद्र स्थापित करेगा उड़ीसा के बालासोर में। उड़ीसा की राजधानी कहाँ है? तो उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। और उड़ीसा से क्वेश्चन पूछा जाता है पुरी की रथ यात्रा कहाँ से निकलती है? तो उड़ीसा से निकलती है। उसके बाद डल झील, सॉरी चिल्का झील भी पूछा जाता है, चिल्का झील कहाँ पर है? उड़ीसा में है। उसके बाद है उड़ीसा से और सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लिंगराज मंदिर भी आपको उड़ीसा में ही, उड़ीसा के भुवनेश्वर में है। उसके बाद है टर्न ए ब्लाइंड आई पुस्तक के लेखक कौन है? टर्न ए ब्लाइंड आई पुस्तक के लेखक कौन है? तो पुस्तक को लिखा है जेफरी आर्चर। किसने लिखे हैं? जेफरी आर्चर की एक पुस्तक है टर्न ए ब्लाइंड आईज, पुस्तक के लेखक कौन है? जेफरी आर्चर। और आप सबों को मैं बता दूं, जितने भी कंपटीशन का एग्जाम होते हैं उसमें आपको पुस्तक से लेकर के क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो निश्चित तौर पर आप लोग जितने भी हमारे करंट अफेयर्स का वीडियो डाला जाएगा डेली जो आपको उसमें एक या दो पुस्तक को ऐड किया ही जाएगा, न्यू पुस्तक को, क्योंकि एग्जाम में जो पुस्तक से लेकर के क्वेश्चन पूछा जा रहा है। नेक्स्ट बुक है कि बंगाल 2021 इलेक्शन डायरी पुस्तक के लेखक कौन है? नहीं, बंगाल 2021 इलेक्शन डायरी पुस्तक को किसने लिखा है? तो लिखा है दीप हलदार। यानी दीप हलदार ने क्या लिखा है, कौन सा पुस्तक लिखा है? तो बंगाल 2021 इलेक्शन डायरी को लिखा है दीप हलदार। और बंगाल में अभी सीएम कौन है? तो बंगाल की सीएम या बंगाल की मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी, अभी वर्तमान में बंगाल के सीएम है। हाल ही में वहाँ पर चुनाव संपन्न हुआ था और फिर से जो है ममता बनर्जी को मुख्यमंत्री बनाया गया है। उसके बाद है बंगाल से याद रखना है, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है और कोलकाता में ही हावड़ा ब्रिज है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और महलों का शहर जो है आपको कोलकाता को कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि सच कहूँ तो पुस्तक के लेखक कौन है। सच कहूँ तो पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसको लिखा है नीना गुप्ता के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। सच कहूँ तो पुस्तक को लेखक कौन लिखा है? तो नीना गुप्ता के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। तो दोस्तों आप सबों को ये करंट अफेयर्स का सीरीज यदि पसंद आए तो अपने दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर करें ताकि आप सबों को डेली करंट अफेयर का वीडियो मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट करंट अफेयर के साथ। धन्यवाद।